हेलो फ्रेंज आप सभी का वैलकम है मेरे यूटूब चानल में और आज मैं आपके साथ में शेयर कने वाली हूँ कि किस तरह से आप मत्की या फिर कलश को डेक्रुएट कर सकते हैं और इसके लिए मैं यूज कने वाली हूँ एक्रिली कलर ये कलर आपको किसी भी स्टेशनरी चॉप में बहुत ही इजिली मेल जाएंगे और आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कलर चूज कर सकते हैं और इसे ब्रश की हेल्प से आपको मत्की के ओपर अपलाई कर लेना है और उसके बाद में इसे कंप्लीटली सूख ने देना है सो फ्रेंज अब हमारी मत्की बिल मैं यहाँ पर फ्रेंज अब हमारा एक फ्लावर कंप्लीट हो गया है और इसी तरह हमें पूरे मत्की पर बना लेना है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा लग रहा है और इसी तरह हम उपर के साइड में भी मिरर स्टिक कर लेंगे फ्रेविकॉल की हेल्ट से अब मीरा को भी चारो तरव स्टिक कर लेंगे और आप इस्तेमाल करने वाली हूं 3D out liner का आप किसी भी OUT liner का इस्तेमाल कर सकते हैं इसे डेकोरेट करने के लिए यहां पर मैं homemade 3D outliner का इस्तेमाल कर रहे हूं अगर आप चाहिए तो इसकी link भी आपको मेरे description box में मिल जाएगी जिसे आप easily घर में बना सकते हैं किसी भी color का So friends इस तरह से आपको dot की help से आपको 3D outliner से इस तरह से इसे decorate कर लेना है और completely सूपने देना है और उसी तरह मैं उपर के side में भी patterns बना लूँगी आप अपने choice के according कोई भी pattern बना सकते हैं और इसे और भी जादा अच्छे से decorate कर सकते हैं So इस तरह से 3D outliner से आपको पूरे मटकी पे design बना लेना है और इसे completely सूपने देना है इसे 2-3 गंटे तक आपको इसे तरह छोड़ देना है और उसके बाद में आपकी मटकी बिलकुल ready हो गई है और आप दिख सकते कि बहुत ही प्यारी लग रही है So friends I hope आप सभी को ये decoration idea पसंद आई होगी और आप भी इसे ज़रूर try करिए Friends अगर वीडियो पसंद आई है तो please इसे like और share करना साथी मेरे चैनल को subscribe करना और bell icon को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने बली सारी वीडियो की notification आपको मिलती दे So friends बाबाई and take care